हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त भी होंगे। और फ्रेंड्स, मैं भी ठीक हूँ। मैं हिमाचली ब्लॉगर कांता शांडिल। और ये फ्रेंड्स, ये देखिए हमारे यहाँ का कुछ दृश्य इस तरह का है। बहुत ही अति सुंदर, ब्यूटीफुल प्लेस। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है ये देखने को। अलग शायद फ्रेंड्स आप लोगों को भी ये दृश्य पसंद आए। आजकल सब जगह बिल्डिंग ही बिल्डिंगें, हरियाली तो कम ही देखने को मिलती हैं, पेड़ पौधे। तो मुझे लगा चलो आप लोगों को दिखा दूँ। मैं घर जा रही थी, ये शनिवार की क्लिप है, टाइम ही नहीं लगा, बीच में बिज़ी हो गए थे, काम ही इतने ज़्यादा थे। और देखिए पार्क हमारा जंगल न्यू शिमला का, सेक्टर तीन और सेक्टर चार। और हम पैदल ही चले हुए थे, हमने बस की वेट कर रहे थे, बस नहीं आई, फिर हमने गाड़ी मंगवाई, कहते ट्रैफिक जाम था, तो मैंने कहा चलो तब तक पैदल ही चलते हैं, थोड़ी सी यात्रा हो जाएगी, पैदल चलेंगे, सैर हो जाएगी। फिर गाड़ी भी आ गई थी और देखिए हम गाड़ी से उतर के पहुंच गए थे रझाना में। मेरे साथ मेरी एक फ्रेंड भी थी साथ में और वो चली थी आगे आगे, मैं वीडियो बना रही थी और गप्पे भी मार रहे थे साथ साथ। और ये देखिए तेम्बल का पौधा है, चौड़े पत्ते वाला अभी, और इसकी पतले बनाई जाती। ये देखिए ये वाला चौड़े चौड़े पत्ते, पतले बनती थी पहले, इस पे खाना खाते थे शादी ब्याह में। अब इसकी जगह ले ली है प्लास्टिक की प्लेटों ने, डिस्पोजल ने। ये नेचुरल चीज़ें तो ख़त्म ही हो गई है अब। और ये हमारे यहाँ चील के हरे भरे पेड़, ये दृश्य है हमारी रझाना से बड़ा गांव की तरफ को दिख रहा हो नीचे। ये बड़ा गांव का बस स्टैंड है जहाँ नीचे बिल्डिंग सी दिख रही है। और ये इधर है बावड़ी रझाना की। ये देखिए इतने घने पेड़ है यहाँ पे।
और जो पानी भरने, कपड़े धोने आते हैं, उनको छाँव भी मिल जाती है और शुद्ध हवा भी मिल जाती है। और ये देखिए हमारा, ये मेरे को बहुत ही प्यारा और बहुत ही सुंदर पेड़ लगता है। मैं इसको जब भी मैं इसकी हर बारी फोटोग्राफी करती हूँ, जब भी इसमें पत्ते आते हैं, अब देखिए अब मुरझा रहा है, पत्ते सूख रहे हैं इसके। ये छोटे छोटे दो तीन पेड़ है, एक ये बहुत बड़ा पेड़ है, इसको हमारी भाषा में मजनू कहते हैं, बेस मजनू। और ये बहुत ही सुंदर लगता है मुझे। और यहाँ का कुछ इस तरह का दृश्य है मेरे घर के आसपास का। मेरा गांव बहुत ही सुंदर है, मुझे तो बहुत ही प्यारा लगता है। और फ्रेंड्स, मैं एक बात और कहना चाहती हूँ कि मुझे वीडियो बनाती हूँ ना, कोई प्रोत्साहित नहीं करता, मतलब demotivate ही करते हैं सारे, मोटिवेट कोई नहीं करता। सारे यही कहते हैं कि देखो इसको इस उम्र में क्या चढ़ लगी, इसको क्या शौक चढ़ा वीडियो बनाने का। मुझे आज ही किसी ने बात बताई तो मैंने उनको ये समझाया, देखो किसी को ना अगर तुम उठा नहीं सकते तो गिराने की कोशिश मत करो। और कोई भी उम्र नहीं होती हमें किसी को काम, किसी भी काम करने की, हमें नया काम सीखना चाहिए और दूसरों को भी कहना चाहिए कि आप भी सीखो। अब ऐसी ही है दुनिया, आजकल के बच्चे पता नहीं क्या समझते हैं। और ये देखिए मैं पहुंच गई थी अपने घर में, वहाँ कुछ काम बचा हुआ था, मेरे पतिदेव को जाना पड़ा, उनको फ़ोन आ गया था कि आ जाओ, कोई किसी सवारियाँ ले जानी है, तो काम छोड़ के चले गए थे। तो मुझे लगा कि चलो थोड़ा सा बच्चा है उसको मैं ही कर लेती हूँ, आएंगे तो उनको फिर आसानी रहेगी दूसरा कोट करने की। थे तो मुझे कपड़े भी धोने को, पर मैंने चल पहले ही सोचा चलो सूख जाएगा, वो आएंगे तो मैं कपड़े धो लूँगी और ये इसको और दूसरा कोट करेंगे इसके ऊपर। और फिर मैंने कपड़े धो लिए थे। और काम करने की कोई नहीं, जब हम और काम पुराने काम कर सकते तो नया काम करने के लिए क्या है। अगर तो कोई ये बोले ना हमारे को कि चलो भैया अब तुम, हम तुम्हारे को बैठ के रोटियां खिलाए, तब तो बात भी है। और काम ना करेंगे तो बोलेंगे देखो बुढ़ी को काम नहीं करती। अगर कोई हम नया काम करते तो सारे को पता नहीं क्या हो जाता है, समझ ही नहीं आता मुझे तो। मैंने कभी भी किसी को ना, मेरे से बड़े भी है बुजुर्ग, मैं उनको हमेशा ही बोलती कि कुछ करते रहा करो सीखने की। अब जब शुरू में साक्षरता अभियान चला था तो मुझे भी उसमें पढ़ाने का मौका मिला था। मैंने भी बहुत सी लेडीज़ों को पढ़ाया अपने गाँव की और बहुत लोगों का यही कहना था कि आठ के नहीं पढ़े, अब साठ के क्या पढ़ना है। तो उनको भी मैंने बहुत समझाने की कोशिश की थी। अरे देखिए मेरे पति देव जी आप लोगों को आय कर रहे हैं और मेरे को कह रहे थे, मैंने बोला इधर को घूमो, तो कह रहे थे काम करते नहीं छेड़ना, काम करते हुए आदमी को नहीं छेड़ना चाहिए, मैं ऐसे ही आय कर लूँगा। कहते मैं तो काम कर रहा हूँ ना, तेरे को क्या है, तू तो मेरा तमाशा देख रही है। मैंने कहा मैं तमाशा नहीं के देख रही, आपकी वीडियो बना रही, मैं कर चुकी हूँ अपना काम। तो ऐसे ही हँसी मजाक कर रहे थे फ्रेंड्स। तब ऐसा है कि कोई भी काम करने की कोई उम्र नहीं होती कि नया काम सीखना चाहिए। हर उम्र में इंसान को कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए। कभी भी हिम्मत मत हारो और दूसरे को भी demotivate मत करो। अब हिंदी में बोलना थोड़ा सा ज़बान लड़खड़ा रही है, प्रोत्साहित करना चाहिए। अब हिंदी के शब्द ऐसे हो गए ना, हम बोलते ही कम है, तो इसीलिए बोलने में कठिनाई होती है। और ये मेरा घर जहाँ मैं रहती हूँ, किराए का मकान, यह है तो मेरे मायके का ही, मेरे पापा का घर, पर मैं इसका किराया देती हूँ, किराए पे रहती हूँ, क्योंकि मम्मी पापा तो रहे नहीं है, भाई भी नहीं है, मासी और भाभी है। आधा घर मासी का, आधा भाभी का है, तो मैं मासी को किराया देती हूँ। अब वो भी क्या करेगी बेचारी, अगर मैं हम फ्री में रहने लग जाए, उन्होंने तो रोटी खानी है, तो हम ऐसे हेल्प नहीं कर सकते कुछ उनकी, तो ऐसे कर देंगे चलो किराया औरों को भी देना है, हमने भी, हम भी किराया देंगे और भी किराया ही देंगे, इसलिए। और उनकी देखभाल भी हो जाती है, साथ रह के दुख सुख भी कट जाता है। और इनसे मिले हमारे गब्बर सेठ, ये है बच्चों के बिना उदास हुए हुए, और ये काशी को भी मिस कर रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, अब इसी के साथ करती हूँ ब्लॉग की समाप्ति, और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में कुछ नई सोच, कुछ नई उम्मीद के साथ। आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।